दस माई को रामपुर की स्वार विधान सभा सेट पर मतदान होने वाला है जहां सपा प्रत्याशी के लिए प्रचार करने आजम खान पहुंचे तो एक बार फिर से शब्दों के मरियादा लांक गए आजम खान ने लोगों को सम्भोधित करते हुए चुनोती दे दी क्योंके बेटे अबदुल्ला को स्वार विधान सभा सीट पर कोई भी हरा नहीं सकता था आजम खान ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि रामपूर वो लोगसबा सीट से नहीं हारे आजम खान यहीं नहीं रुके उन्होंने बिना नाम लिए भाजपा अपना दल एस पृत्याशी को अपशब्त भी कह डाले वहीं आजम खान के बयानों का जवाब देते हुए अपना दल एस के प्रत्याशी ने उन्हें पागल करा दिया वह असल में क्या है उनके 25 गरीवी है उन्हें पहले अपने इलाज कराने से गिए और हमारी जो ब्रादिर को कह रहे हैं अनसारी को ये ब्रादिर अनसारी ने इनने बहुत बोट दिया है रामपुर मों आप तक देता है ये आदमी पागल हो गया है इसको अपने इलाज कराने से स्वारबधा अनसारी सीट पर चुना प्रचार थम गया है और 10 मई को वहाँ वोटिंग होनी है लेकिन वहाँ जीत किसी की भी हो लेकिन लंबे वक्त बाद इस सीट पर आजम परिवार या नवाप खांदान की जगा कोई और चहरा जीत दर्ज करेगा निकाई चुनाओ के दूसरे चरण का प्रचार खत्म होने में अब 24 घंटे से भी कम का वक्त बचा है और प्रचार के अंतिम दिन मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने बारा बंकी मिर्जापूर और अयोधिया में जुनसभाई बारा बंकी के जुनसभा में लोगों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने कहा कि नगर निकाई चुनाओ सपा बस्पा के सफाई का चुनाओ है बारा बंकी के बाद सियम योगी पूरवांचल के मिर्जापूर पहुँचे और सरकार की योशनाओं का जिक्र करते हुए कहा विपक्ष पर निशाना साथती हुए कहा कि इंदलों ने मिर्जापूर की जल्ता को पानी के लिए तरसा दिया यहां पर सबसे ज़्यादा परिसानी होती थी जल का संकर इस गर्मी में टैंकर से पानी आता था किसी बहन और किसी बेटी को सिर में गगरी लेकर के दो किलो मेटर चार किलो मेटर पांच किलो मेटर की दूरी आने वाले समय में नए तै करने पड़ेगी बारबंके और मर्जापूर के बाए सीम योगी अयोध्या पहुंचे जहां उन्होंने इस जिले के काय कल्प का अपना संकल्प एक बार फ़र से दोहराया अयोध्या हम सब की है अयोध्या के प्रत्याप सब के सामें जिल्मधारी भी है तो निकाई चुनाओ के दूसर चरड़ के प्रचार के अंतिम दौर में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी सक्रिय हो गए हैं और सपा प्रत्याश के लिए आज दो नगर निक्मों में सपा के प्रत्याश के लिए अखिलेश यादव ने रोट्शो किया अखलीश यादव सबसे पहले अलिगड पहुंचे जहां उन्होंने समाजवादी पाजी के मेर प्रत्याशी जमीरुल्ला की समर्थर में रोट्शो किया ज़रान अलिगड में अखलीश यादव को देखने के लिए भाड़ी भीर उमड पड़ी रोट्शो के बाद अखलीश यादव ने भाड़्पा पर हमला बोलते हुए तमाम मुद्दो पर यूपी सरकार पर हमले किये समार सिटी के वन नाम के ये समार सिटी रह गई है जो बजट उपलब तरह था सीवर सिस्टम नहीं है अभी अलिकर के बाद अखलीश यादव मेरट पहुँचे जहांनों ने सपा की मेर उम्मिदवार और सरधना से सपा विधायक अकल प्रधान की पत्नी सीमा प्रधान के लिए रोट्शो किया जोरान मेरट में भी सपा कारिकरताओं ने अखलीश यादव का जोरदार स्वागत किया लेकिन रोट्शो के दोरान अखलीश यादव के साथ सपा विधायक रफीक अंसारी और शाहिद मंजूर नहीं दिखे ऐसे में दुनों नेताओं की गयर मौजूदगी ने मेरट में म प्रफीक अंसारी विधायक है वो भी यहाँ पर नजर नहीं आ रहे हैं और उन दोनों का यहाँ ना होना कहीं ना कहीं कई सवाल जरूर खड़े कर रहा है समाजवादी पाची की मेर उमिद्वार बंदना वाजपई के लिए प्रचार करने अखले शादव की पत्नी और सपा सांसद दिंपल यादव कानपूर पहुंची थी जहां उन्होंने रतियात्रा करके सपा को जिताने की अपील की कानपूर में डिंपल यादव की रतियात्रा ने किद्वाई नगर से होते हुए यशुदा नगर बाइपास तक की दूरी तैखी इस दौरान डिंपल यादव के साथ जेल में बंद सपा विधायक इर्फान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी सपा प्रवक्ता जुही सिंग और विधायक रागनी सोर्गर भी मौजूद थी कानपुर में मेर पत के लिए भाषपा और सपा के बीच काठी की टककर चल रही है एक तरफ भाषपा ने मौजुदा मेर प्रमिला पान्डे को मैदान में उतारा है तो दूसरी तरफ सपा ने विधायक अमिताब भाषपाई की पत्नी पर दाव लगाया है लकनो में कमिश्टोनेट पुलिस और ट्राफिक पुलिस को कली चुनौती चलती काडी पर करतब दिखा रहा है युवा खाती पार के साब में करतब दिखाता है गाज़बाद में कार के दर्वाजे पर लटक कर युवा कानून के उड़ा रहे धजियां राजनगर एक्स्टेंशन का वीडियो बारल पुलिस सडकों से नदारत थाना नंदिग्राम शेत्र कमा लकिन बूर किरी में सोनारी पूर वन रेंज शेत्र में हाथियों नी जिपसी को दड़ाया बाल बाल बची सवार्यों की जान दोधवा नेशनल पार्क कि लाकी कमा बुलन शेर में अनोकी अंदाज में निकाय चुनाव का प्रचार भार्टपा से सदर विधाय कृदीप चौधी खुधीर ई रिक्षर चलागर कर रहे प्रचार भार्टपा प्रट्यार्शी के पक्ष में मांग रहे पूर्च अमेची में पती ने पत्नी की धारदर हत्यार्थी की हत्या घटना को अंजाम देकर पती मौके से परार पुलिस ने शेप को कबदे में लेकर जाच शुरू अनौज में दो दिन से लापता साथ वर्ची बच्ची का मिला शवाफ पिरित परी जुनों ने हत्या का लगाया रोप पुलिस पूरे मामिली की जाज में जुटी कर नौज के काल ग्रम ठाना इलाकी कमा नौईडा में पुलिस और इंकम टेक्स विवाग की बड़ी कारवाई एक संदिक्त कार से बारी तादात में कैश बरामत कार में सबार चाल लोगों को हिराचत ने लिया है नौईडा की सेक्टर 23 की तरफ खड़ी पिता की हत्या की पुलिस ने शेप को कबजे मेलेकर पूस हाउस में कई दिनों तक रुखा था बुड़ो मुस्मिन, पुलिस ने शाहस तरफ रवीन को माफिया करादी लिखा, धूमन गंच ठाने के प्रबारी, राजश कुमार मौने ने दर्ज कराई थिया है स्वार की लडाई में जुबारी जंग हुई तेज आजम खान गोले मेरे दियोए पैसो से स्वार का विकास हुआ भाजपा कटबंदन प्रत्याशी शफीक अंसारी ने कहा आजम खान को अपना इलाज कराना चाहे बारा बंकी में निकाय चुदाव के लिए स्वार की अखलेश शादव ने रोडशो किया सवर्थ को की जुटी भारी भी प्याए चार साल की सजा के खिलाब पूर्व सांसा दवजाल अंसारी ने हाई कोट में राकी किया आजिका सजा पर रोक लगाया जाने की लगाई गुहाट जिस गैंक्स्टर मावले में सजा उसके मून मुकत्वे में बरी होने की गई थी तरह कणप्रयाग में देवाल ब्लॉक प्रमुक दॉक दॉक्टर दर्श्चुन दानू और ब्लॉक के बरस्ट सहाया की बीच कहा सुनी का वीडियो वारल ब्लॉक करमचारियों ने ब्लॉक प्रमुक अपकिया बईश चुटा प्रमुक दॉक दिलाने के धामी सरकार की फैसले को बता है हास्ते बदर कहा प्रदीश में रोजबार की अफसर खत्म हो जो जो यमनोटे धाम में बर्फबारी की कुपसरत अस्वीर साब ने आई है बर्फबारी देख तीर्थ यात्यों के चेहरे खिले धाम में नियुनतम तापमान माइनस वांच दिखने जबके अधिक्तम तापमान दो दिखने चमूली में 20 सारी को खोले जाएंगे हिमकुंट साइब के कबार हिमकुंट साइब में जमी हुई है कई फीच बर्फ सेना के जवान बर्फ काटकर बरा रहे रास्ता बागिश्वर के भदर तुंगा में शुरा महाईयगी कुमाव लगू कुम्ब का आयोजन 3 माई से शुरू हुआ लगू कुम्ब 11 माई तक चलेगा भदर तुंगा को परेचक इसकल के रोप में विक्सुत करने की कोशिश दरदुन में बाइक स्टन करने वालों की खिलाफ होगी बड़ी कारवाई रच ड्राइविंग करने वालों पर दर्डशो कम कत्मा चालान की जगा अब मुगत्मे की होगी काकट धरदोम से उत्रकन में जिलो के प्रवारी सचीव की व्यवस्ता होगी अब नहीं होना है उत्रकन में जिलो के प्रवारी childhood आपर सचीव को दवरा कर ने के निरुगी विद्धर प्रियाग में याथ्टिक के कम भीज़ जाने सी याचा पड़ाओ पर व्यापारी दुखी बोली विवस्ता होने के बाद भी कम भीज़ जा रही है याथ्टिक पॉडी में व्यापार सबाने ट्रेट फियर के लिए चुनहील जमीन पर आपती जदाई कंडोलिया मैदान में लगाय ज़ा रहा हा ट्रेट फियर व्यापादियों ने खेल के मैदान में ट्रेट फियर का विरोच जढरा अर्द्वार दीम से मिलने पहुंचे कांग्रेस विधाय कावय धार्वे किस्तलों पर हो रही कारवाई को लेकर भी चुर्चा संबंदित व्यक्तियों को भेजा गया नोटे संपती खरीदने और वेशने पर की गई स्टांप ड्यूटी चुर्च रुद्र प्रियाग में के दाना धाम जाने वाली याठ्यो की बढ़ रही भी बढ़ती याठ्यो की संख्या के मकावले व्यवस्ताएं कम तीर्थ पुरो ही तो ने की धाम में टेंट कालोरी बढ़ाने और श्रतल निर्वान की बार लखनो में बदला मौसम कमिजास, लखनो में भारी बारिश से लोगों को मिली गर्मी सराहत का इलाखों में हुई थी स्पाटिश वारा नसी में डिम कारेले के बार अधिवक्ताओं का प्रतिशन नियाले स्थानन तरन को लेकर अधिवक्ताओं में आक्ष दर्जुन की संख्या में अधिवक्ताओं ने किया प्रतिश जौनपूर में फूट पॉज़िंग से सौ लोग बिमार, शाधी समारों में खाना खाने के बाद लोगों की तवेत बिग्री लोगों को कराया गया अस्पताल में पड़ती उस सहत खाना श्वेत्र के खेड़ा जलाल पुरुत सामा सारन्पुट में दर्जबूशन सिंग के समर्थन में उतरे शातिर समाज के लोगों ने भरिफ़शन सिंग के समर्थन में लगाये कोटी राजपूट स्वाभिमान मंच ने कुछ्टी संग के अद्धिक्ष बरिग्रण सिंग के समर्थन का ऐलान किया है मंच की प्रदीश अदिश ने टिकायत यूनियन और खाप पंचायतों को चेतानी देते हुए कहा रजबूशन सिंग का अपमान ना करें मुझफर नगर की सर्कुलर रोड पर आरेलजी ने निकाला पैदर कैंडल मार्ट जंतर मंतर पर धरना प्रदेशन का रही महीवला पहिलवानों को समर्थन किया कैंडल मार्ट से आरेलजी के बददिकारी और दर्जुन कारेकरता शाबिल हुए रामपुड में सपा निता आजम खानी सपा प्रत्याश्य अनुरादा चौहान के लिए जिनसपा में बोट की अपील की उन्होंने अब्दुल्ला आजम की हार को नामुम्किन बताया और विपक्ष पर जमका निशाना साथ है चुझाओ को लिगा स्टॉंग रूम के बार प्रत्याश्यों का पहरा दिखने को मिला सबाक हिमेरपत के प्रत्याश्य ओपिसन्ग में कारेकरताओं को लगाया स्टॉंग रूम के बाहर उड़बार में अवायद दुर्प से बने धार्विकस्तल को पुलिस की मौजूद्गी में दोस्त किया गया स्टाने लोगों की शिकायत के बाद उवजला रिकारी ने लिया एक्षन का हावन रुखा की भूमी पर बनी मजार को दोस्त कर दिया गया यूगी में पी एफाई के खिलाफ बड़ी कारवाई बी से जाला दिजलो में ताबर तोड़ छापा दो इनामी गृफतार सत्तर संदिक्दों से पुष्टा चारी गाजिबाद में अवेद असला फैक्टरिकाव क्लासा शेबाज पोर गाव में कारवाई ग्यारा अवेद तमंचे तमंचे बनाने का समान बरा कुष्टितं के अध्यक्ष ब्रेज भूशन शेरन सिंग का बयान हम जूनियर पहलवानों की लड़ रहे लड़ाई दिली पूलस की विवेचना का इंतुसार केज़े सियम यूगी ने बरेली में भाटपर पत्याश के लिए मांगे बोट्श ब्रेली में कहा बरेली में पहले दंगे होते थे लेकिन 2017 से आज तक यहां नहीं हुआ तने मउमे मंट्री एकिशर्णा ने मउनगर निकाय चुनाओ का संकल पत्र जारी किया व्या पार्यों के सामने पेश किया विकास का खका बस्वनेता अजीम इटावा में किया प्रचार समाजवाधी पार्टी पर लगाया आरोग पार्टी से मुस्लिम नुमाइंदिगी खत्म करने में लगी हुई है समाजवाधी पार्टी और ये में एकलेश ने ब्रिजेश पार्टेक पर साधा निशाना का उनके बारे में कई बार अखबारों में माफिया लिखा है सरकार ने हटाई काई कि अयोधी में बस्वा प्रदीश अद्यक्ष विशनात पाल का बयान जीत को लेकर हम बनाप्ती दावा नहीं करते ततीजे आते ही सब साफ हो जाए राजस्तान का अनुमान करने सुमवर को एक में के किस विबान दुर्गटना गरस हो गया असे एक ग्रामिट के मौत हो गए पुलिस के मतारिक विबान का पालिक सुरक्ष ने अमरस्तर के हरिटेज स्ट्रिक में फिर से हुआ बलास्ट गाड़ी के शीशे टूटे एक शक्स की घायल पुलिस तर जाज शूरू की हरिटेज स्ट्रिक में संदिक धुमाकी की जाज के लिए पुलिस वार्म से टीम पहुची पुलिस बिजाज विचुटी है गोल्डन टैंपल से सर्फ पांसु मीटर दूरी है जब चौबर गंटे में देश में कोरूना के एक हजार आच सो उन्तालिस नई केसाब में आए हैं कोलेक्टिव केस अब घटकर करीब पटके सुदा रहे थे मनिपुर में इंसा प्रभावी तिलाकों में आज कर्टियों सीरी गई रहा जिसके बाद लोग रोजबरा का सावान खरीटे में सरा है जंतर मंतर पर खिलाडियों के समर्थर में हुई पंचार में सरकार को 21 माई तक काल्टिमेटर मंदरा दिनों में सरकार नहीं मानी तो नई रणी की पलिया आचाये का फैस्ता जंतर मंतर पर पहलवानों दिनिकाला कैडल बार्ट जिस्ताक्षी मलिक ने कहा सब को पता है कि गलत हो रहा इसलिन आएक की लड़ाई में हमारे साथ लिए जार खंड के जाम ताड़ा के विधायक के साथ हाथ सा फोटो के चुवाने के दौरान पारी में किरे विधायक रफान अमसार एक जुन में दिली में कुरोना के 11 नई केसा है सामने 18 कोविट मरीजों की हुई मौस संक मंदर आठ दश्टिल दो एक फीज़ती लग दर्थ एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी